परिचय नेत्र मानव शरीर का सबसे महतपून ग्यानेंद्री है। नेत्र हमें हमारे आसपास की खुबसूरत दुनिया को देखने के लिए सक्षम बनाती है। आओ, हम इस अद्भुद ग्यानेंद्री के बारे में अधिक जानकारी प्राप्त करते हैं। उद्देश इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। मानव आँख के कुछ हिस्सों की व्याख्या करना। आँखों की दोशों को विस्त्रित करना। आँखों के अच्छे स्वास्त की देखभाल के लिए सावधान या बरतना। ब्रेल पद्धदी पर टिपड़ी करना। मानव नेत्र आँखें लगभग दो दशमलव तीन सेंटिमीटर के वियास के साथ गोल होती हैं। हम हमारे आसपास की वस्तूओं को देखने में तब सक्षम होते हैं, जब प्रकाश उस्सरजित या उनसे परवर्तित होकर हमारी आँखों में प्रवेश करता है। यह आप्टिक नसों के माध्यम से हमारे मस्तिश्क में प्रतिबिम्ब के संकेत भेशता है। आगे हम विस्तार में आँख की सनचना का अध्ययन करेंगे। अधिक जानकारी के लिए लेबल पर क्लिक करें। मानव नेत्र से संबंधित शर्तें द्रिष्टी की जड़ता आँख के रेटिना पर बने प्रतिबिम्ब का प्रभाव सेकेंड के एक बटा सोलवे भाग तक बना रहता है। स्पष्ट द्रिष्टी की नियूनतम दूरी एक आँख को स्पष्ट रूप से देखने के लिए जरूरी कम से कम दूरी को स्पष्ट द्रिष्टी की नियूनतम दूरी कहा जाता है। स्परष्ट द्रिष्टी की नियूनतम दूरी एक सामान्य मानव आँख के लिए 25 cm होती है। द्रिष्टी दोश एक सामान्य आँख एक विस्तृत श्रिंखला में सभी वस्तुओं को 25 cm से अनंध तक देख सकती है। लेकिन कुछ आसमान्य आँख के कारण जब आँख एक विस्तृत श्रिंखला में एक सीमा के आगे नहीं देख सकती तो इसे दोश पूर्ण माना जाता है। आँखों में दोश निकट द्रिष्टी या अदूर दर्शिता द्रिष्टी दोश के कारण एक आँख दूर की वस्तूओं को स्पश्ट रूप से नहीं देख सकती है। द्रिष्टी के इस दोश को सुधारने के लिए अफ्तल लेंस का प्रियोग होता है। द्रिष्टी दोश के कारण एक आँख आसपास की वस्तूओं को स्पश्ट रूप से नहीं देख सकती है। द्रिष्टी के इस दोश को सुधारने के लिए उत्तल लेंस का प्रियोग होता है। मोतिया बिंद द्रिष्टी दोश के कारण लेंस धुनला या अपार दर्शी हो जाता है। ऐसे लेंस के माध्यम से रोशनी रेटिना तक नहीं पहुँशती है। द्रिष्टी के इस दोश को सुधारने के लिए अपार दर्शी लेंस हटा कर एक नया कृत्रिम लेंस डाला जाता है। आखों की देखभाल आखे नाजुक और किम्ती हैं। इसलिए हमें हमारी आखों की उचित देखभाल करनी चाहिए। हमें आखों के लिए कुछ इहत्याद वरतनी चाहिए। बहुत कम या बहुत ज्यादा प्रकाश में नहीं पढ़ना चाहिए। सूरे या एक शक्तिशाली प्रकाश की तरफ सीधे ना देखें. सूरे ग्रहन के दौरान सूरच को सीधे देखने की कोशिश ना करें. आखों को कभी न रखड़ें. आखों को साफ पानी से अच्छी तरह से धोलें. हमेशा द्रिष्टी से सामाने दूरी पर पढ़ें. लंबे समय के लिए कंप्यूटर पर काम के दौरान हमेशा कुछ सेकंड के लिए अपनी आखें छपकें और उन्हें हर आदे घंटे के दौरान बंद करें. अपने संतुलित आहार में विटामिन A जैसे गाजर, अंडे, दूद, दही, पनीर, पपीता और आम फल की तरह विट कामिन सम्रिद्ध पदार्थ शामिल करें. ब्रेल सिस्टम ब्रेल सिस्टम लूई ब्रेल दौरा 1825 में तैयार किया गया था, जो फ्रांस का रहने वाला एक नेत्रहीन था. ब्रेल लेखन प्रणाली है, जो अंधों और आंशिक द्रिष्टी दोश से प्रभावित लोगों को पढ़ने के लिए सक्षम बनाती है. ब्रेल प्रणाली 63 बिंदु कित पैटन अथवा छाप हैं. ब्रेल पैटन 6 बिंदु पदों में व्यवस्थित होता है. बिंदु को उर्धवाधर पंग्टियों के दो कक्षों में व्यवस्थित किया गया है. प्रतेक पंग्टी में तीन बिंदु होते हैं. प्रतेक छाप एक अक्षर, अक्षरों के समुच्चे, सामा निशब्द अथवा वया करणिक चन्न को प्रदर्शित करती है. नेतरहीन लोग ब्रेल लेखन प्रणाली की शुरुवात अक्षर, विशेश अक्षर और अक्षरों के समुच्चे के साथ करते हैं. साहरांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं. आखों के सामने का भाग मामुली उभार के साथ लगभग गोला कार होता है. कॉर्णिया, पक्षमा पेशी, आईरिस, लैंस, रेटिना, आप्टिक तंत्रिका और अंद बिंदू मानव आखों के महदपून हिस से हैं. एक सामाने मानवनेत्र की स्पष्ट द्रिष्टी की न्यूनतम दूरी 25 सेंटिमीटर होती है. आग से दूर की वस्तूओं को स्पष्ट रूप से नहीं देख पाना निकट द्रिष्टी दोश कहलाता है. आग के आसपास की वस्तूओं को नहीं देख पाना दीर्ग द्रिश्टी दोश कहलाता है। ब्रेल लेकन प्रणाली अंधे और आंशिक द्रिश्टी दोश से प्रभावित लोगों को पढ़ने के लिए सक्षम बनाती है।